कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। और इस video में मैं आपको बताने वाला हूं त्रिकोणमिति के टोटल 48 मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, जिसे हम निकालना इसमें सीखेंगे। रटना नहीं है, बस निकालना हमें सीखना है, क्योंकि अगर आपको फॉर्मूला याद भी नहीं रहेगा, अगर आपके पास कंसेप्ट क्लियर रहेगा तो आप आसानी से फॉर्मूला ज्ञात कर पाएंगे, ठीक है। और इस video को कौन-कौन से बच्चे देख सकते हैं? 10th वाले, 11th वाले और 12th वाले, इन सभी क्लास वाले बच्चे इस video को देख सकते हैं। अब यहाँ पे जैसे एक फॉर्मूला मैं आपके सामने रख रहा हूँ, अगर मैं आपसे पूछूं कि साइन 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होगा, तो 10th वाले बच्चे कहेंगे कॉस थीटा, 11th वाले भी बच्चे कहेंगे कॉस थीटा और 12th वाले बच्चे भी कहेंगे कॉस थीटा। लेकिन अगर मैं वही मैं ये पूछूं कि साइन 90 डिग्री प्लस थीटा क्या होता है, तो 10th वाले बच्चे तो मुंह बांधेंगे, उसको पता ही नहीं रहेगा। लेकिन 11th वाले बच्चे ये सुन के नाचने लगेंगे क्योंकि उसको पता है। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि भाई इसमें जो मैं 48 फॉर्मूला निकालने वाला हूं कंसेप्ट के साथ, वो जो है ना 10th वाले, 11th वाले, 12th वाले सभी देख सकते हैं, सभी को काम आएंगे, क्योंकि त्रिकोणमिति 10th में भी है, 11th में भी है और 12th में भी है, ठीक है। तो इसलिए इसे समझना जरूरी है। तो आइए अब हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो कंसेप्ट क्या है प्यारे बच्चों, मेरे पास कंसेप्ट क्या है, सबसे पहले आपको समझना होगा क्वाड्रेंट को। तो आइए हम क्या करते हैं, क्वाड्रेंट को यहाँ पे समझ लेते हैं। जैसे कि एक ये लिख लेते हैं और एक और निकाल लेते हैं यहाँ से। अब यहाँ से हम क्या निकाल ले, चलो एक ये निकाल लेते हैं। हमने क्या किया, यहाँ पे निकाल लिया, कोई दिक्कत नहीं ना, दिक्कत यहाँ पे हो गया। इसको भी कलर चेंज कर ले क्या, इसको पूरा ब्लैक कर लेते हैं तो सही रहेगा, है ना। चलिए इसको ब्लैक कर लेते हैं। तो ये हमारे पास समझो कि क्वाड्रेंट हुआ, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें समझना, इसमें हम डिग्री का वैल्यू लिखेंगे। कैसे लिखेंगे देखते जाओ। यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे कि 0 डिग्री से स्टार्ट होगा, यहाँ पे क्या होगा 0 डिग्री, 0 डिग्री के बाद यहाँ पे 90 डिग्री के अंतराल में 0 डिग्री, अब यहाँ पे लिखेंगे क्या 90 डिग्री। हमने 90 डिग्री लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत 0 डिग्री 90 डिग्री, 90 डिग्री के अंतराल में चलो 90, 90 दूना कितना होता है प्यारे बच्चों, तो 180 होता है, 180 डिग्री हो जाएंगे। 180 और 90 कितना होगा, नौ तीन सत्ताईस, दो सौ कितना होगा 70 डिग्री हो जाएंगे, तो ये 270 डिग्री। अब इधर क्या होगा, 90 डिग्री और जोड़ेंगे तो ये 360 डिग्री हो जाएंगे। कहने का मतलब क्या हुआ, इसमें देखेंगे तो 0 डिग्री, 90 डिग्री, 180 डिग्री, 270 डिग्री और 360 डिग्री, मतलब ये बढ़ते क्रम में आया। इधर से इस साइड चलेंगे तो बढ़ते क्रम में, और यहीं से रिवर्स मारेंगे, जैसे 360 डिग्री इधर आया तो 270 डिग्री, ऊपर गया तो 180 डिग्री, 90 डिग्री और 0 डिग्री। तो इधर से हम चलेंगे तो घटते क्रम और इधर से आएंगे तो बढ़ते क्रम। घटते क्रम बढ़ते क्रम का बहुत बड़ा रोल है, इसे हम समझेंगे। अब यहाँ पे हम समझ लेते हैं कौन सा आ, कौन सा चतुर्थांश है इसमें, पहला चतुर्थांश कौन है, द्वितीय कौन है, तृतीय कौन है, चतुर्थ कौन है। तो हमारे पास फर्स्ट फर्स्ट क्वाड्रेंट कौन है, ये हमारे पास है। सेकंड क्वाड्रेंट कौन है, तो ये हमारे पास है। और थर्ड क्वाड्रेंट यानी तीसरा चतुर्थांश कौन है, ये है। और चतुर्थ चतुर्थांश कौन है हमारे पास? ये है, यानी फोर्थ क्वाड्रेंट है। तो ये हमारे पास चतुर्थांश हो गए। इसमें क्या है प्यारे बच्चों, एक रोल है। क्या रोल है इसमें कि आ, जैसे कि ये फर्स्ट चतुर्थांश में त्रिकोणमितीय अनुपात टोटल कितने हैं, तो छह त्रिकोणमितीय अनुपात है। साइन हो गया, कॉस हो गया, टेन हो गया, कॉट हो गया, सेक हो गया और कॉसेक हो गया। ये छह त्रिकोणमितीय अनुपात है हमारे पास। तो इसमें क्या रोल है, सबसे पहले एक ट्रिक मैं आपको बताता हूं। ट्रिक क्या है हमारे पास, आफ्टर स्कूल टू कोचिंग। यहां पे क्या है ट्रिक हमारे पास, after school to coaching, after school to coaching प्यारे बच्चों, ठीक है, क्या है कोचिंग। तो ये हमारे पास ट्रिक है। आफ्टर स्कूल टू कोचिंग का मतलब ये हुआ कि ए यानी ऑल, यानी जितने भी सारे त्रिकोणमितीय अनुपात है सारे के सारे इसमें प्लस वाले होंगे। तो टोटल त्रिकोणमितीय अनुपात हम यहाँ पे लिख देते हैं कौन कौन होते हैं, तो वो होता है प्यारे बच्चों जैसे कि साइन हो गया, है ना, कॉस हो गया, ओके, और टेन हो गया, राइट, और कॉट हो गया, है ना। उसके बाद क्या हो गया प्यारे बच्चों, सेक हो गया, ओके, और कॉसेक हो गया, ओके। तो हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों, इसमें जितने भी त्रिकोणमितीय अनुपात है वो सारे के सारे इसमें प्लस वाले होते हैं, ठीक है। ए यानी all, after school to coaching, बस कंसेप्ट को समझना तब हम 48 फॉर्मूला निकाल पाएंगे, ठीक है। बोर मत होना क्योंकि आपको पढ़ना है, समझ रहे हैं ना। तो टोटल इसमें प्लस वाले होते हैं, यानी पहले चतुर्थांश में। द्वितीय चतुर्थांश में एस लगा है, मतलब क्या हो गया, साइन और कॉसेक इसमें प्लस वाले होते हैं। एस लगा इसका मतलब साइन और कॉसेक जो होते हैं प्लस वाले होते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं क्या होता है प्यारे बच्चों, साइन और कॉसेक। कॉसेक क्या होता है, प्लस वाले होते हैं, इस बात को ध्यान रखना। ये दोनों के दोनों प्लस वाले होते हैं। अच्छा, ये दोनों प्लस वाले होते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, बाकी के जो चार त्रिकोणमितीय अनुपात बचे वो सारे के सारे इसमें माइनस वाले होंगे। ये दोनों के दोनों प्लस वाले हैं, इसका मतलब चार और बच गया, तो चारों के चारों इसी में सेकेंड क्वाड्रेंट में माइनस वाले होंगे, इस बात को ध्यान रखना। थर्ड क्वाड्रेंट में टी है, मतलब टेन और कॉट समझो। तो इसमें क्या होगा प्यारे बच्चों, टेन और कॉट, क्या होगा, टेन और कॉट। तो हम यहां पे लिख देते हैं टेन और कॉट जो होता है प्यारे बच्चों, इसमें क्या होता है, प्लस वाले होते हैं। टेन और कॉट क्या होता है, प्लस वाले होते हैं। तो हम क्या करते हैं, प्लस वाला कर देते हैं, ये सब प्लस वाले होंगे, कोई दिक्कत नहीं ना, दिक्कत समझ, बस ये आपको समझना है, ये सब प्लस वाले होंगे। तो इसके अलावा टेन और कॉट के अलावा चार जो बच गए, जैसे कि साइन बच गए, कॉस बच गए, कॉसेक बच गए, सेक बच गए, वो चारों क्या होंगे, इसमें माइनस वाले होंगे, समझ रहे हैं ना। जब ये दोनों प्लस वाले हैं तीसरे चतुर्थांश में, इसका मतलब चार वो जो बच गए वो माइनस वाले होंगे इसमें, ठीक है। अब इसमें चतुर्थ, चतुर्थ क्वाड्रेंट में क्या होगा प्यारे बच्चों, इसमें आ, सी लगा है, इसका मतलब क्या हुआ, कॉस और सेक, क्या होगा, कॉस और सेक। यहां पे हम लिख देते हैं कॉस और सेक जो है ना प्यारे बच्चों, इसमें क्या होंगे, ये दोनों के दोनों प्लस वाले होंगे, बाकी के चार जो बच गए वो माइनस वाले होंगे। बाकी के चार कौन है, साइन है और कॉसेक है और टेन और कॉट, वो चारों इसमें क्या होंगे, माइनस वाले होंगे। ये आपने समझ लिया? हाँ भाई आपने ये समझ लिया। अब हम एक चीज और बताते हैं, जैसे कि ये जीरो डिग्री है, नब्बे डिग्री है, एक सौ अस्सी डिग्री है, दो सौ सत्तर डिग्री है, तीन सौ साठ डिग्री है कि नहीं। अब आपसे कहेगा कि भैया जो डिग्री है ना इसे रेडियन में कन्वर्ट करें, तो रेडियन में कन्वर्ट कैसे करेंगे? जीरो डिग्री का रेडियन में बस जीरो ही होता है। नब्बे डिग्री को क्या लिखेंगे रेडियन में, पाई बाई टू लिखेंगे। क्या लिखेंगे? पाई बाई टू रेडियन में कन्वर्ट किए। अब पाई बाई टू क्यों लिखें? क्योंकि पाई का मान होता है 180, पाई का मान कितना होता है 180 डिग्री होता है, और बट्टा दो रखेंगे तो दो से काटेंगे तो 90 डिग्री दूना 180 डिग्री कट जाएगा, है ना। तो इसीलिए हम 90 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करके क्या लिख दिए, पाई बाई टू लिख दिए। समझ में आई बात? हाँ भाई आपको तो ये बात समझ में आ गई है ना। अब 180 डिग्री को क्या लिखेंगे रेडियन में, तो आप लिख देना सिर्फ पाई लिख देना। क्या लिख देना? पाई। और 270 डिग्री को क्या लिखेंगे रेडियन में, तो थ्री पाई बाई टू लिखेंगे। क्या लिखेंगे? थ्री पाई बाई टू लिखेंगे, है ना। हमने लिख दिया थ्री पाई बाई टू, दिख रहा है ना। हाँ भाई ये रेडियन में कन्वर्ट हो गया। क्यों? क्योंकि प्यारे बच्चों तीन में अगर गुना करेंगे, पाई की वैल्यू कितना है, होता है 180 डिग्री होता है, और बट्टा में दो है तो दो, हम काटेंगे तो नौ दूना अट्ठारह हो गया नब्बे डिग्री। अब 90 से तीन में गुना करेंगे नौ तीन सत्ताईस, सत्तर डिग्री आ जाए, यानी 270 डिग्री आ जाएंगे। इसीलिए 270 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करके थ्री पाई बाई टू हमने लिख दिया। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत है प्यारे बच्चों। तो ये आपने समझ लिया। अच्छा 360 डिग्री को क्या लिखेंगे, तो बस दो पाई लिख दो, टू पाई। 360 डिग्री को रेडियन में क्या लिखेंगे, टू पाई लिखेंगे, ठीक है। हमने यहाँ पे कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, क्योंकि पाई का मान 180 डिग्री, 180 में दो से गुना करेंगे 360 डिग्री हो जाएंगे। तो हम इन सभी को रेडियन में भी कन्वर्ट कर दिए। तो यहाँ पे डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट करना भी आपने सीख लिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। हेलो, हाँ तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये हमारे पास आ गया। अब इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों, चेंज कौन कौन होते हैं वो हम देखेंगे, है ना। याद रखना चेंज जो होता है ना प्यारे बच्चों, जैसे कि साइन होता है ना, साइन, साइन थीटा किसमें चेंज होता है प्यारे बच्चों, इस बात को ध्यान रखना। तो चेंज होता है कॉस थीटा में। किसमें होता है? कॉस थीटा में, है ना। और उसके बाद साइन, जैसे कि साइन कॉस थीटा में चेंज होता है ना, तो कॉस भी क्या होता है, साइन थीटा में चेंज होता है, इस बात को ध्यान रखना। जिस तरीके से साइन थीटा कॉस थीटा में चेंज होता है, उसी तरीके से कॉस थीटा साइन थीटा में भी चेंज होता है। अगर मैं आपको कहूं कि जैसे कि टेन थीटा जो होता है ना, टेन थीटा किस में चेंज होता है, तो आप कहेंगे टेन थीटा जो होता है सर वो चेंज होता है कॉट थीटा में। क्या होता है? कॉट थीटा में चेंज होता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं कहूं कि कॉट थीटा किस में चेंज होता है, तो वो होता है टेन थीटा में। मतलब टेन थीटा कॉट थीटा में चेंज होता है और कॉट थीटा भी टेन थीटा में चेंज होता है। तो ये सब चेंजिंग पॉइंट है। एक और चेंजिंग पॉइंट है, क्या है हमारे पास चेंजिंग पॉइंट, वो हम लिख देते हैं। जैसे कि अगर मैं कहूं यहां पे सेक थीटा किसमें चेंज होता है? सेक थीटा, तो सेक थीटा चेंज होता है प्यारे बच्चों कॉसेक थीटा में, कॉसेक थीटा में, ठीक है। और कॉसेक थीटा भी चेंज होता है किसमें? सेक थीटा में, ठीक है, सेक थीटा में, करेक्ट ना। तो ये आपने समझ लिया। तो ये हमारे पास चेंज होने वाले फॉर्मेट हमने लिख दिया। और ये सब चेंज कब होगा, कहां पे चेंज होगा प्यारे बच्चों, अगर मैं आपसे पूछूं तो ये सब चेंज होता है याद रखना 90 डिग्री पर। कहां पे चेंज होता है? 90 डिग्री पर, याद रखना 90 डिग्री पर चेंज होता है और 270 डिग्री पर होता है, इसी पर चेंज होता है, 90 और 270 डिग्री पर ही चेंज होता है, बाकी 180 डिग्री 360 डिग्री पर चेंज नहीं होता है, बस यही रेखा पे चेंज होता है। मतलब ये वाई अक्ष वाला होता है और ये जो होता है एक्स अक्ष वाला होता है, ठीक है। तो वाई अक्ष वाले पे ही चेंज होता है, इस बात को ध्यान रखना। अब हम क्या करेंगे, सूत्र निर्माण करना सीखेंगे, ठीक है। तो प्यारे बच्चों एक चीज और आप इसमें बताना है कि अगर यहां से 0 डिग्री, 90 डिग्री, 180 डिग्री है तो अगर बढ़ते क्रम कब लागू होता है? जब प्लस का निशान रहता है। और घटते क्रम कब लागू होता है? जब माइनस का निशान रहता है। जैसे एक चीज यहां पे समझ लो, अगर मैं आपसे फॉर्मूला पूछूंगा कि भैया बताओ साइन 90 डिग्री माइनस थीटा है बराबर क्या होगा, साइन 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है। बस हमें जो याद है वो नहीं देखना है, हमें यहाँ पे इस फॉर्मेट पे समझना है, कॉन्सेप्ट को समझना है। अगर मैं पूछूं साइन 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है, ये आपको बताना है। तो बड़ा सिंपल है प्यारे बच्चों, यहाँ पे करना क्या है, हमने बोला कि 90 डिग्री और 270 डिग्री पर चेंज होता है, तो 90 डिग्री 270 डिग्री पे चेंज होता है, याद रखना। तो यहाँ पे 90 डिग्री है, यहाँ देखो यहाँ भी 90 डिग्री है, तो साइन 90 डिग्री माइनस थीटा है, तो 90 डिग्री पे तो चेंज होता है। तो अब देखो साइन किस में चेंज होगा, तो साइन होता है चेंज भैया कॉस में, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कॉस थीटा, हमने चेंज कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, हमने चेंज कर दिया। अब देखो 90 डिग्री में से कुछ घट रहा है, इसका मतलब घटते क्रम में चलेंगे। 90 डिग्री में से कुछ घट रहा है, इसका मतलब घटते क्रम में, अगर 90 डिग्री में से कुछ जुटता तो इसका मतलब बढ़ते क्रम में चलते हैं। क्लियर, समझ में आई ना बात। तो यहाँ पे 90 डिग्री में से क्या हो रहा है प्यारे बच्चों, कुछ घट रहा है, मतलब घटते क्रम। तो घटते क्रम के नहीं है, 90 डिग्री से स्टार्ट करना। अगर 90 डिग्री से इधर आते हैं तो बढ़ते क्रम होगा, क्योंकि 90 डिग्री इधर 180 डिग्री इधर 270 डिग्री, तो इधर बढ़ते क्रम हो गया। इधर हम चलेंगे तो घटते क्रम, क्यों? क्योंकि यहाँ 90 डिग्री है और यहाँ पे 0 डिग्री, तो घटते क्रम इधर आ गया। तो मतलब अगर कुछ घट रहा है मतलब घटते क्रम इस क्वाड्रेंट में आ गया, यानी मतलब ये हुआ कि आप जो आ गए प्यारे बच्चों वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गए। किसमें? फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गए। और फर्स्ट क्वाड्रेंट में प्यारे बच्चों देख रहे हो कि साइन हो गया, कॉस हो गया, टेन, कॉट, सेक, कॉसेक, ये सारे के सारे प्लस में होते हैं। किस में होते हैं? प्लस में होते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे साइन है, इसका मतलब साइन जो है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या है? प्लस में है, तो यहाँ पे इसका रिजल्ट आएगा प्लस में। तो प्लस भूत प्रेत की तरह छिपा रहता है, दिखाओ या ना दिखाओ कोई बात नहीं है, इसका मतलब प्लस के कॉस थीटा इसका आंसर हो गया। नहीं समझ में आया? आइए एक चीज और मैं पूछता हूं, अगर मैं आपसे पूछूं यहां पर कि भैया साइन साइन 90 डिग्री प्लस के थीटा बराबर क्या होगा, तो आप क्या जवाब देंगे? तो आइए, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे साइन 90 डिग्री प्लस थीटा है, यहाँ 90 डिग्री, हमने क्या बोला कि 90 डिग्री पर चेंज होता है, 90 डिग्री पर क्या होता है, चेंज होता है, तो 90 डिग्री पर चेंज होगा, यहाँ पे साइन है, साइन किसमें चेंज होता है, कॉस में, तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्या, कॉस थीटा, हमने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब देखो यहाँ 90 डिग्री में कुछ जुट रहा है, जैसे थीटा इसका मतलब जुट रहा है, तो 90 डिग्री में कुछ जुट रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, बढ़ते क्रम में चलेंगे, तो 90 डिग्री में जुट रहा है इसका मतलब बढ़ते क्रम में, और घटता तो घटते क्रम में, तो जुट रहा है तो बढ़ते क्रम इधर आएगा, तो 90 डिग्री से इधर आएंगे तो किस क्वाड्रेंट में आएगा प्यारे बच्चों, तो हम आ जाएंगे सेकेंड क्वाड्रेंट में। किस क्वाड्रेंट में आ जाएंगे, सेकेंड क्वाड्रेंट में आ जाएंगे। और सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, साइन और कॉसेक प्लस में होता है, साइन और कॉसेक किस में होता है, प्लस में होता है। तो यहां पे देख सकते हैं साइन है, क्या यहां पे साइन है, इस साइड से मतलब है, इस साइड से हमें मतलब नहीं, यहाँ पे क्या है, साइन है, तो साइन इसमें देख सकते हैं ये प्लस में है, इसका मतलब रिजल्ट आएगा प्लस में प्यारे बच्चों, तो इसका आंसर आ गया प्लस में। कोई दिक्कत समझ में आई ना बात, समझ में आ गई होगी, है ना। तो साइन 90 डिग्री प्लस थीटा बराबर क्या होता है, कॉस थीटा, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अगर साइन 90 डिग्री माइनस थीटा पूछूं तो भी कहेंगे कॉस थीटा। आइए एक और फॉर्मूला मैं आपको देता हूं, अगर मैं आपसे पूछूंगा, क्या पूछूं, चलो कॉस से पूछते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, तो आप क्या जवाब देंगे, कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा। तो ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री पर क्या होता है प्यारे बच्चों, चेंज होता है, 90 डिग्री पे चेंज होता है, तो कोई दिक्कत नहीं। कॉस जो है वो कॉस किस में चेंज होता है वो आपको पता होना चाहिए। कॉस जो होता है प्यारे बच्चों साइन में चेंज होता है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे साइन थीटा, हमने लिख दिया, ठीक है। अब 90 डिग्री में कुछ घट रहा है मतलब घटते क्रम, तो 90 डिग्री से इधर आएंगे घटते क्रम तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएंगे, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी त्रिकोणमितीय अनुपात जो होता है वो पल्से में होता है, इसका मतलब कॉस भी पल्से में होगा, तो कॉस प्लस में है, इसका मतलब ये प्लस का रिजल्ट देगा, है ना। तो प्लस छिपा रहता है, दिखाओ या ना दिखाओ कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब यहीं पे हम एक चीज और पूछते हैं प्यारे बच्चों, समझना, बहुत प्यार से मैं आपको समझा रहा हूं। अगर मैं कहूं कि कॉस 90 डिग्री प्लस में थीटा बराबर क्या होता है, तो आप क्या जवाब देंगे, है ना, क्या जवाब देंगे। तो यहां पे समझने वाली बात क्या है, जैसे कॉस है, ये 90 डिग्री, 90 डिग्री पे चेंज होता है, तो कॉस को चेंज कर दो, तो कॉस जो बदलता है साइन में, तो हम यहाँ पे लिखेंगे साइन थीटा, हमने यहाँ पे कर दिया, ठीक है। अब देखो प्यारे बच्चों, 90 डिग्री में कुछ जुट रहा है मतलब ऐड हो रहा है, क्या है, कुछ जुट रहा है इसका मतलब ऐड हो रहा है।
जब ऐड होता है तो हम क्या करते हैं, बढ़ते क्रम में चलते हैं। तो 90 डिग्री में कुछ जुड़ रहा है, इसका मतलब बढ़ते क्रम, बढ़ते क्रम में आएंगे तो सेकेंड क्वाड्रेंट में आएंगे, और सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक प्लस में होता है। क्या होता है, साइन और कॉसेक क्या होता है, प्लस में होता है, बाकी सब ऋणात्मक होता है। तो साइन कॉसेक प्लस में होता है, लेकिन यहां गौर कीजिए, यहां पे कॉस है, यहां पे कॉस है, यहां पे साइन कॉसेक सिर्फ प्लस में होता है, बाकी ऋणात्मक होता है। इसका मतलब कॉस क्या होगा, ऋणात्मक होगा, है ना। तो ऋणात्मक होगा तो इसका मतलब ऋणात्मक का चिन्ह लगा दीजिए, माइनस का चिन्ह लगा दीजिए, तो इसका आंसर हो जाएगा कॉस 90 डिग्री प्लस थीटा बराबर क्या हो गया, माइनस साइन थीटा हो जाएगा। ये हमारे पास आंसर आया। बात समझ में आई ना, समझ में आ रही ना? आइए प्यारे बच्चों, ऐसे कर करके आप 90 डिग्री पे इसमें भी आप 12 सूत्र निकाल सकते हैं, इस पर भी 180 पर भी 12 सूत्र, ये 270 डिग्री पर भी 12 सूत्र, 370, 360 डिग्री पर भी 12 सूत्र निकाल सकते हैं। टोटल हो जाएंगे 100, टोटल हो जाएंगे 48 सूत्र। आइए और निकालते हैं, 90 डिग्री पे निकाले हैं और भी हम यहाँ पे देखते हैं प्यारे बच्चों, वही चित्र है, ये थोड़ा मॉडिफाइड करके, पहले इसमें मैंने समझाया आपको, ये थोड़ा मॉडिफाइड करके यहाँ पे रख दिए हैं, ठीक है, कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे के सारे प्लस, सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक प्लस में होते हैं, और थर्ड क्वाड्रेंट में टेन कॉट प्लस में होते हैं, और चतुर्थ क्वाड्रेंट में भाई कॉसेक और सेक प्लस में होते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, ये आपने समझ लिया। अब यहां पे क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अब हमको निकालना, चलो अगर मैं आपसे पूछूं भैया, मैं आपसे पूछूंगा कि बताओ टेन, टेन जो है वो 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, तो आप क्या जवाब देंगे? तो आप कहेंगे कि सर 90 डिग्री पे तो चेंज होता है, तो टेन किस में चेंज होता है, कॉट में चेंज होता है, तो हम कॉट थीटा रखेंगे। अब 90 डिग्री में से कुछ घट रहा है, 90 डिग्री में से कुछ घट रहा है यहां से, तो हम क्या करेंगे, घटते क्रम में चलेंगे। तो इधर घटते क्रम, इधर सारे के सारे क्या होता है, प्लस में होता है प्यारे बच्चों। इसका मतलब टेन जो है, टेन का रिजल्ट क्या होगा, वो प्लस में आएगा, तो प्लस लिखो या ना लिखो कोई दिक्कत नहीं। अगर प्यारे बच्चों हम यहीं पे एक और सवाल पूछे कि अगर यहाँ पे टेन, टेन नब्बे डिग्री और माइनस है ना, प्लस में थीटा कर दे, टेन नब्बे डिग्री प्लस थीटा बराबर क्या होगा, तो 90 डिग्री पर चेंज होता है, टेन है ना, तो ये हो जाएंगे किस में, कॉट में हो जाएंगे, तो हमने यहाँ पे कर दिया कॉट थीटा। अब देखो 90 डिग्री में कुछ जुट रहा है, 90 डिग्री में कुछ जुट रहा है, मतलब बढ़ते क्रम में चलेंगे, तो बढ़ते क्रम में चले आएंगे तो सेकेंड क्वाड्रेंट में आपको मुलाकात होगा, और सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक सिर्फ प्लस में होता है, तो साइन कॉसेक प्लस में होता है, इसका मतलब बाकी के जितने भी चार बच गए वो माइनस में होंगे, इसका मतलब टेन भी क्या होगा, माइनस में होगा, तो टेन माइनस में होगा तो यहाँ पे माइनस लगा सकते हो। तो टेन नब्बे डिग्री प्लस थीटा क्या होता है, माइनस कॉट थीटा। ये आपने समझ लिया। आइए प्यारे बच्चों अब हम क्या करते हैं, 180 डिग्री पे चलते हैं, इसको समझ लेते हैं कैसे समझेंगे।
यहाँ पे हम आपसे पूछेंगे, मान लो कि साइन साइन क्या करते हैं 180 डिग्री माइनस में क्या करते हैं, थीटा करते हैं, क्या करते हैं, माइनस में थीटा, तो बराबर क्या होगा। अच्छा, इसी फॉर्मूला को ऐसे भी पूछा जा सकता है, क्योंकि रेडियन में क्या लिखते हैं 180 को पाई लिखते हैं ना, रेडियन में क्या लिखते हैं 180 डिग्री को पाई लिखते हैं, और 90 डिग्री को क्या लिखते हैं भाई, पाई बाई टू लिखते हैं, है ना, यही ना लिखते हैं। तो 90 डिग्री के जगह पे पाई बाई टू भी हो सकता है, 180 डिग्री के पाई बाई भी हो सकता है। जैसे यही क्वेश्चन है, यही में हम समझा देते हैं। मान लो जैसे साइन नब्बे एक सौ अस्सी डिग्री माइनस थीटा है, आपसे ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि साइन 180 यानी पाई, रेडियन में पाई होता है, minus theta, pi minus theta बराबर क्या होता है। तो दोनों सेम है, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो साइन 180 डिग्री माइनस थीटा है, बहुत सिंपल है प्यारे बच्चों। आप देख लो 180 है और 180 पे कोई चेंज नहीं होता है, चेंज होता है 90 और 270 डिग्री पे चेंज होता है, बाकी पे चेंज नहीं होता है। 180 पे नो चेंज मतलब साइन है तो ये साइन ए थीटा रहेगा, साइन है तो साइन ए थीटा रहेगा, मतलब ये वही है, ऊपर नीचे कहीं भी लिख सकते हो, साइन ए थीटा रहेगा, इस पर कोई चेंज नहीं होता है, ठीक है। अब प्यारे बच्चों 180 डिग्री में या फिर पाई में कह सकते हो, तो 180 डिग्री में कुछ घट रहा है मतलब घटते क्रम में चलेंगे। तो 180 में देखो इधर आएगा तो 270 डिग्री मुलाकात आएगा, तो इधर तो बढ़ते क्रम है, घटते क्रम इधर रिवर्स मारेंगे, तो इधर चलेंगे तो भाई किसमें भेंट होगा, दूसरा चतुर-, चतुर्थांश में भेंट होगा, और दूसरे चतुर्थांश में साइन और कॉसेक सिर्फ क्या होते हैं, प्लस में होते हैं, बाकी सारे के सारे ऋणात्मक होते हैं। तो साइन और कॉसेक क्या होते हैं, प्लस में होते हैं, बाकी सारे के सारे ऋणात्मक होते हैं। इसका मतलब क्या होगा, साइन प्लस में हो रहा है ना, यही है ना, यही ना पूछे थे, साइन प्लस में हो रहा है, इसका मतलब क्या होगा, यहाँ प्लस है और ये साइन है, तो इसका मतलब प्लस से का रिजल्ट आएगा, तो ये आंसर हो गया, है ना। ये सब प्लस का भूत प्रेत की तरह छिपा रहता है। समझ में आई बात? अगर समझ में आया तो लाइक करते चलना, ठीक है, दोस्तों को भी शेयर कर देना भाई, ठीक है। आपके लिए मैं मेहनत करता हूं तो आप भी हमारे लिए मेहनत कर दो ना, क्या दिक्कत है, है ना। अब ये समझ लिया। अब यहीं पे मैं आपसे पूछूं आपसे कि चलो साइन, साइन 180 डिग्री प्लस थीटा बराबर क्या होता है, तो आप क्या जवाब देंगे। तो हम 180 पर चेंज नहीं करते, साइन है तो हम लिखेंगे साइन थीटा, हमने लिख दिया। अब 180 डिग्री में कुछ जुट रहा है, इसका मतलब बढ़ते क्रम में चलेंगे, तो 180 में जुट रहा है मतलब बढ़ते क्रम इधर है, 270 डिग्री इधर है ना, तो 180 के बाद 270 डिग्री, तो बढ़ते क्रम इधर आएगा, और बढ़ते क्रम में इधर आएगा मतलब तीसरे चतुर्थांश में आपसे मुलाकात होगा। और तीसरे चतुर्थांश में टेन और कॉट सिर्फ प्लस में होते हैं, किसमें, टेन और कॉट प्लस में होते हैं, बाकी के चार जो बच गए वो माइनस में होंगे। इसका मतलब साइन भी क्या होगा, माइनस में, इसका रिजल्ट क्या होगा, माइनस में। करेक्ट ना? आपने ये समझा भाई? हाँ भाई आपने ये समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, सारा चीज मैं आपको मतलब, अ, धैर्य से समझा रहा हूं, ठीक है। तो ये आपने समझा, और भी हम समझेंगे और एक फॉर्मूला लेते हैं। जैसे कि अगर मैं पूछूं कि टेन भाई टेन 180 डिग्री, 180 डिग्री, टेन 180 डिग्री प्लस थीटा क्या होता है, है ना।
तो आप क्या जवाब देंगे? सिंपल सी बात है, आप कहना सर कि 180 पे तो चेंज नहीं होता है तो 10 है तो ये रहेगा 10 है है ना? कोई दिक्कत? नहीं दिक्कत। 180 में कुछ जुट रहा है तो 180 में जुट रहा है तो बढ़ते क्रम तो बढ़ते क्रम में आएँगे तो थर्ड क्वाड्रेंट में आपसे मुलाकात होगा। थर्ड क्वाड्रेंट टेन और कॉट प्लस में होता है, इसका मतलब टेन जो होगा वो प्लस में होगा तो ये प्लस का रिज़ल्ट देगा। तो प्लस छिपा रहता है, दिखाओ या ना दिखाओ कोई फर्क नहीं पड़ता है प्यारे बच्चों। तो ये हमारे पास क्या हो जाएँगे, आंसर निकल करके आ जाएँगे। ओके, आपने ये समझ लिया तो 180 पे भी समझ लिया। आप 180 पे क्या करना, छह त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं ना, वो मैं आपको समझा देता हूं। आप निकाल सकते हो सभी में, क्या निकाल सकते हो, जैसे कि साइन है ना, साइन थीटा होता है ना, साइन 90 डिग्री है ना माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉस थीटा होता है, है ना। उसी तरीके से क्या करना, कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है, होता है कि नहीं होता। उसी तरीके से टेन 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है भाई, तो निकाल लेना, इसी पर निकाल लो, क्या दिक्कत है, सारा चीज रखा है। टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा क्या होता है, तो आप कहेंगे सर ये होता है, अरे कॉट थीटा होता है कि नहीं होता है। अब उसी तरीके से कॉट है ना, कॉट 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है भाई, तो आप कहेंगे सर टेन थीटा होता है, है ना, 90 डिग्री पे चेंज होता है। ओके, अब वही हम पूछे यहाँ पे चार को हो गया। अब मान लो कि आ, सेक में चलते हैं, सेक 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है, तो आप कहेंगे सर कॉसेक थीटा होता है, कॉसेक थीटा। और वहीं पे हम पूछ दे भाई कॉसेक 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है, तो आप क्या कहेंगे सर, आप कहेंगे क्या सेक थीटा होता है। तो इस तरीके से छह फॉर्मूला आए, इस तरीके से छह फॉर्मूला निकल के आ गए। और इसी में क्या करना आप, जैसे साइन 90 डिग्री माइनस थीटा तो sine 90 degree plus theta, cos 90 degree minus theta है तो कॉस 90 डिग्री प्लस थीटा निकाल लेना, सब में प्लस करके एक बार निकाल लोगे, ठीक है। तो छह ये हुआ माइनस वाला, छह वो प्लस वाला, तो छह और छह बारह, तो बारह फॉर्मूला निकल जाएँगे सिर्फ 90 पर, और बारह फॉर्मूला निकलेंगे सिर्फ 180 पर, और बारह फॉर्मूला निकलेंगे 270 पर, और बारह फॉर्मूला निकलेंगे 360 डिग्री पर, है ना। इस तरीके से टोटल 48 फॉर्मूला निकल जाएंगे। ये हमने जो दिया आपको एक फॉर्मेट तैयार करके दिया, ठीक है। तो ये सब तो आपको पता ही है। हम क्या करते हैं यहाँ पे निकालना शुरू करते हैं। 180 पे तो निकाल लिए हैं, सारा चीज हमने आपको बता दिया। अब 270 डिग्री पे बताते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि साइन 270 डिग्री, 270 डिग्री माइनस के थीटा बराबर क्या होता है, तो आप क्या जवाब देंगे, है ना, क्या जवाब देंगे। तो आप सीधा कहना सर हम तो जानते हैं, यानी आपने कहा कि 90 डिग्री और 270 डिग्री पर चेंज होता है, तो हम चेंज करेंगे। अच्छा, इसी फॉर्मूला को ऐसे भी पूछ सकता है, कहीं डाउट नहीं होना चाहिए। साइन है तो साइन है, और 270 डिग्री को हम क्या लिखते हैं भाई, तो थ्री पाई बाई टू ये ना लिखते हैं। तो 270 डिग्री के जगह पे रेडियन में थ्री पाई बाई टू भी हो सकता है और माइनस थीटा। तो ऐसे भी पूछ दिया जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है प्यारे बच्चों। आपने ये क्लियर किया, बस चेंज नो चेंज नहीं चेंज होता है, 270 डिग्री पे चेंज होता है, साइन किसमें बदलता है, कॉस में बदलता है, है ना। तो हमने कॉस थीटा रख दिया। अब प्यारे बच्चों 270 डिग्री में से कुछ घट रहा है, घट रहा है इसका मतलब घटते क्रम, तो 270 डिग्री से इधर आएंगे तो इधर घटते क्रम, उधर जाएंगे 360 डिग्री बढ़ते क्रम हो जाएंगे, तो इधर आएंगे तो घटते क्रम, घटते क्रम यानी थर्ड क्वाड्रेंट में आपसे मुलाकात होगा, और थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और कॉट प्लस में होता है। यहाँ तो साइन है, यहाँ क्या है प्यारे बच्चों, साइन है, तो साइन है तो माइनस में हो जाएंगे ना, टेन और कॉट सिर्फ प्लस में होता है, इसका मतलब बाकी के चारों माइनस में होंगे, इसका मतलब ये माइनस का होगा, माइनस के कॉस थीटा इसका आंसर हो जाएगा। वही बात है, समझ में आई बात। अगर मैं आपसे पूछूंगा, क्या पूछूंगा, तो वही मैं पूछ लेता हूं। अगर मैं आपसे पूछूं कि साइन 270 डिग्री प्लस में थीटा बराबर क्या होता है, तो आप क्या जवाब देंगे? हम क्या कहेंगे, सर साइन को चेंज कर दीजिए 270 डिग्री पर, इसलिए तो ये कॉस हो जाएगा, कॉस थीटा। सर 270 डिग्री में कुछ ऐड हो रहा है, इसका मतलब बढ़ते क्रम, तो 270 डिग्री में ऐड हो रहा है तो इधर है बढ़ते क्रम, तो ये हमारे पास बढ़ते क्रम इधर आएगा, इसमें कॉस थीटा और सेक थीटा प्लस में होता है, बाकी सारे के सारे ऋणात्मक होंगे। यहाँ तो साइन है ना, यहाँ पे क्या है प्यारे बच्चों, यहाँ पे तो साइन है, देख रहे हैं, इसका मतलब रिजल्ट क्या होगा, माइनस में होगा, तो ये माइनस का आंसर आ जाएंगे। अरे कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत, तो आपने ये समझ लिया है ना 270 डिग्री पर। अब कुछ भी निकाल सकते हो, आ, क्या निकाल ले, मान लो कि टेन पर निकाल ले या कॉसे पे निकाल देते हैं वो। मान लो कि कॉस आपसे पूछ दिया 270 डिग्री माइनस में थीटा बराबर क्या होगा, तो क्या जवाब देंगे? तो आप कहेंगे सर 270 डिग्री पे तो चेंज होता है, कॉस हो जाएगा साइन में चेंज, तो साइन थीटा। अब देखो 270 डिग्री में से कुछ घट रहा है, मतलब घटते क्रम, तो घटते क्रम इधर है, इधर क्या होता है टेन और कॉट जो होता है ना प्लस में होता है, टेन और कॉट प्लस में होता है, इसका मतलब कॉस क्या है, कॉस जो हमारे पास क्या हो जाएंगे, माइनस में हो जाएंगे, माइनस का रिजल्ट हो जाएगा। उसी तरीके से अगर मैं आपसे ये पूछ दूं कि कॉस 270 डिग्री प्लस में थीटा बराबर क्या होगा, तो आप क्या कहेंगे, आप कहेंगे सर कॉस को चेंज कर दिए क्योंकि 270 डिग्री पे है तो ये हो जाएगा साइन, तो हमने लिख दिया साइन, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब यहाँ पे हमने साइन लिखा। अब प्यारे बच्चों 270 डिग्री में से कुछ ऐड हो रहा है ना, तो ऐड हो रहा है इसका मतलब इधर चलेंगे इस वाले भाग में 270 में ऐड यानी चतुर्थ क्वाड्रेंट में आ जाएंगे। चतुर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक प्लस में होते हैं, तो कॉस और सेक प्लस में, यहाँ पे कॉस है तो कॉस प्लस में होता है, इसका मतलब ये रिजल्ट प्लस में आएंगे, मतलब साइन थीटा ये प्लस से रहेगा, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर निकल के आ जाएगा। कोई दिक्कत प्यारे बच्चों नहीं ना दिक्कत। तो ये सब आपने समझ लिया 270 डिग्री पर। अब क्या करते हैं 360 डिग्री पे भी समझ लेते हैं, क्या दिक्कत है।
इसी तरीके से आप सारे के सारे निकाल सकते हो। 360 डिग्री पे कोनो निकालना लो। अब मान लो कि हमारा मन है टेन 360 डिग्री माइनस में थीटा बराबर पूछने का, तो आप क्या कहेंगे सर? तो सिंपल सी बात है, टेन है ना, 360 डिग्री पर क्या होता है, नो चेंज। हम तो चेंज करते हैं 90 और 270 डिग्री पर, लेकिन 180 डिग्री और 360 डिग्री पर चेंज नहीं करते हैं। तो 360 डिग्री तो इस पर चेंज नहीं होता है, तो हम क्या करेंगे, टेन है तो टेन ए थीटा लिखेंगे, है कि नहीं। अब टेन थीटा हो गया। अब 360 डिग्री में कुछ घट रहा है प्यारे बच्चों, तो 360 डिग्री में से कुछ घट रहा है मतलब घटते क्रम इधर है, 360 डिग्री 270 डिग्री इधर एक सौ, तो घटते क्रम इधर ना हुआ, तो कुछ घट रहा है मतलब घटते क्रम यानी चतुर्थ चतुर्थांश में आ जाएंगे। और चतुर्थ चतुर्थांश में हमारे पास कॉसेक थीटा और सेक कॉस थीटा और सेक थीटा क्या होता है प्लस में, बाकी सब ऋणात्मक होता है, यानी टेन वाला भी क्या होगा ऋणात्मक होगा, तो यानी माइनस का ही हो जाएगा टेन थीटा। अब यहीं पे हम प्यारे बच्चों एक और फॉर्मूला पूछते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि टेन है ना 360 डिग्री प्लस थीटा बराबर क्या होता है, 360 डिग्री के जगह पे रेडियन में भी डाल सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। रेडियन में क्या होता है 2 पाई होता है, तो 2 पाई प्लस थीटा भी कर सकता है, तो ये सब ध्यान रखना, ठीक है। अब क्या करते हैं प्यारे बच्चों, टेन है 360 डिग्री पर क्या होता है नो चेंज, टेन है तो ये टेन ही रहेगा, है ना, टेन है तो ये टेन ही रहेगा, तो टेन थीटा हम कर देते हैं। अब क्या करते हैं 360 डिग्री में कुछ ऐड हो रहा है, भाई इधर आएगा तो घटते क्रम, 360 डिग्री में कुछ ऐड हो रहा है, इसका मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में इसको उछाल देगा, क्या होगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में इसको भेज देगा। घटते क्रम तो इधर है, बढ़ते क्रम तो आगे भेज देगा, फिर कुछ ऐड हो रहा तो आगे फर्स्ट क्वाड्रेंट में भेज देगा, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे के सारे प्लस में होते हैं, सभी प्लस में होता है, इसका मतलब सब ये भी प्लस का ही रिजल्ट आएंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर निकल के आ गया। इस तरीके से सभी का निकाल सकते हैं, टेन निकल गया, कॉट निकाल लो, सेक निकाल लो, कॉसेक निकाल लो, साइन निकाल लो, है ना, कॉस निकाल लो, सबका निकल जाएगा प्यारे बच्चों, है ना। कोई दिक्कत समझ में आई ना बात? तो हम एक चीज आपको देते हैं, आप लोग कमेंट करना कि इसका आंसर क्या होगा। अब मान ले तो मान लेते हैं कि सेक है, सेक 360 डिग्री माइनस में थीटा बराबर क्या होगा, जल्दी बताना, है ना, जल्दी इसका आंसर हमको कमेंट कर देना, जो बच्चे देखेगा सेक 360 डिग्री, है ना। देख लो प्यारे बच्चों, इस क्वाड्रेंट में आप समझ सकते हो, है ना। तो I hope कि प्यारे बच्चों आप समझ गए होंगे। video पसंद आए तो लाइक करना एंड दोस्तों को भी शेयर करना। अगली video मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।